So hello and welcome back मेरे देश के प्यारे भविष्य नाइन्थ स्टैंडर्ड वालों, आज नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे that is linear equation in two variables ठीक है? तो बहुत मन लगा के पढ़ रहे होगे सब, मेरी ऐसी एक्सपेक्टेशन है। लॉकडाउन का मिसयूज तो नहीं कर रहे ना? अच्छा। तो linear equation in two variables का मतलब क्या? पहले तो ये समझेंगे अपन राइट कोई भी चैप्टर जब अपन पढ़ते हैं तो सबसे पहले ना टाइटल जो है, उस टाइटल का मीनिंग क्या है? क्योंकि भाई टाइटल ओवरऑल सब चैप्टर को समराइज करके बनाया हुआ रहता है राइट ये डिसाइड करता है। अगर आप टाइटल पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि आप अंदर क्या क्या पढ़ने वाले हो। तो टाइटल लिखा है linear equations and in two variables right दो वेरिएबल्स में। वेरिएबल तो समझते हो ना? ऐसी वैल्यूज़ मतलब एक ऐसी क्वांटिटी जिसकी वैल्यू चेंज होती रहती है, इसीलिए उसका नाम वेरिएबल है, वेरी करती रहती है है ना? और लीनियर इक्वेशन मतलब लाइन की इक्वेशन, ठीक है? लीनियर इक्वेशन क्या मतलब? लाइन से रिलेशन है इसका। और इक्वेशन समझते हो? जैसे कोई भी x plus two y equals to three, ऐसे इस तरह की कोई भी एक इक्वेशन होती है। इन इक्वेशंस का क्या मतलब होता है? ये इक्वेशंस, सारी इक्वेशंस लगभग एक पिक्चर रिप्रेजेंट करती है, मतलब एक डायग्राम, एक ग्राफ रिप्रेजेंट करती है। मतलब कि ये x और y यहाँ दो वेरिएबल है, राइट? अपन वैल्यूज पुटअप करें अगर इनकी, ठीक है, इनकी अलग अलग वैल्यूज पुटअप करें और ग्राफ पेपर पर उन वैल्यूज को प्लॉट किया जाए, ठीक है, ग्राफ पेपर पर अगर उन वैल्यूज को प्लॉट किया जाए तो हमको इन ला मतलब पॉइंट्स को जोड़ने के बाद एक तरह का कोई पिक्चर मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल ये मेरा सपोज ग्राफ पेपर मैंने सब बनाया, इसमें कोऑर्डिनेट एक्सेस बना दिए मैंने, ठीक है। अब मैंने प्लॉटिंग की, ठीक है, इन इक्वेशंस को सॉल्व करके मुझे एक पॉइंट यहाँ मिलेगा, एक पॉइंट यहाँ मिलेगा, एक पॉइंट यहाँ मिलेगा, एक पॉइंट यहाँ मिलेगा। मैं इन सबको ऐसे जोड़ूं, ठीक है, तो मुझे एक तरह का एक ग्राम डायग्राम मिला, राइट, एक ग्राफ मिला। तो ये एक पिक्चर है, एक ग्राफ है या एक कर्व है कह सकता हूं मैं, ये कर्व है। अच्छा, इस कर्व को सपोज ये वाली इक्वेशन रिप्रेजेंट कर रही है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि पॉइंट्स मुझे इस तरह से मिले लाइन से, तो इनको जोड़ूं तो मेरे को एक लाइन मिल जाएगी। तो एक इक्वेशन लाइन भी रिप्रेजेंट कर सकती है। कोई इक्वेशन होगी वो पैराबोला रिप्रेजेंट करेगी, ठीक है। तो अलग-अलग इक्वेशंस जो है ना वो अलग-अलग डायग्राम्स रिप्रेजेंट करते हैं। हम जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं हमारे केस में जो भी हम इक्वेशंस पढ़ेंगे वो इक्वेशंस लाइन की होंगी, ठीक है। हमारी सारी इक्वेशंस लाइन रिप्रेजेंट करती हैं, क्लियर है। तो ये था थोड़ा सा हल्का फुल्का सा इंट्रोडक्शन, ठीक है। तो लीनियर इक्वेशन का मतलब समझ में आ गया आपको कि लीनियर इक्वेशन मतलब इक्वेशन रिप्रेजेंटिंग लाइन, और टू वेरिएबल्स तो समझ ही गए होगे, टू अननोन्स। यहाँ हम नॉर्मली दो वेरिएबल्स एक्स वाई हो सकता है, ए बी हो सकता है, पी क्यू हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, कोई भी दो वेरिएबल लिया जा सकता है, इसमें कुछ अनोखा नहीं है, पर मोस्ट ऑफ केसेस में हम एक्स और वाई वेरिएबल ही लेके काम चलाएँगे। क्लियर है? तो मैं ना ज़्यादा, अ, और इसमें कुछ बोलने जैसा है नहीं, चलते हैं डायरेक्टली अपन एक्सरसाइज पर, जो कि है हमारी पहली एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 4.1। एक्सरसाइज 4.1, इसका जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है? The cost of a notebook, the cost of a notebook is twice the cost of a pen. Cost of a notebook, question 1 बोला है जो कॉस्ट ऑफ नोटबुक है is twice the cost of a pen. हमारी एक नोटबुक का कॉस्ट पेन के कॉस्ट के डबल है। Write a linear equation in two variables to represent the statement, this statement. इस स्टेटमेंट को डिस्क्राइब करता हुआ लीनियर इक्वेशन आपको बनाना है। क्लियर है? मतलब एक्स वाई के टर्म्स में आपको इक्वेशंस लिखनी है, ठीक है। तो इस तरह का रिलेशन दिया हुआ है कि जो नोटबुक का कॉस्ट है वो पेन के डबल है। अच्छा, इसमें हमको आज़ादी होती है, हम किसी भी कॉस्ट को कोई भी वेरिएबल दे सकते हैं। मैं पेन के कॉस्ट को एक्स वेरिएबल ले सकता हूँ, नोटबुक के कॉस्ट को वाई ले सकता हूँ, या इसको वाई इसको एक्स ले सकता हूँ, या इसको पी इसको क्यू ले सकता हूँ, इसको आर इसको जे ले सकता हूँ, कुछ भी ले सकता हूँ, ठीक है। पर इस क्वेश्चन में ना हमको दिया हुआ है कि take the cost of notebook to be rupees X and that of a pen to be rupees Y, ठीक है। इस क्वेश्चन में आपको बोला है कि कॉस्ट ऑफ नोटबुक आपको लेना है एक्स और कॉस्ट ऑफ पेन आपको लेना है वाई। चेक कर ले एक बार, हाँ, पेन का कॉस्ट वाई और नोटबुक का कॉस्ट एक्स। इसको आप लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में कैसे लिखोगे वो भी समझेंगे। तो कॉस्ट ऑफ नोटबुक है आपका क्या, एक्स। मैंने क्या बोला, cost of notebook is twice the cost of pen, तो cost of notebook is twice the cost of pen, simple है। पर हम किसी भी इक्वेशन को इस तरह से नहीं लिखते हैं, ठीक है। हम सारे के सारे टर्म लेफ्ट साइड में लिखते हैं, इक्वल टू के राइट साइड में हम सिर्फ जीरो लिखते हैं। कैसे, देखो इसको हम लिखेंगे x minus two y equals to zero, ये हमारी इक्वेशन हो गई। क्लियर है? अब ये लिखने के बाद मैं आपको बताऊं कि standard form of linear equation in two variables क्या है? Linear equation in two variable का स्टैंडर्ड फॉर्म है a x plus b y plus c equals to zero. ठीक है, इसमें एक एक्स वाला टर्म होगा, एक वाई वाला टर्म होगा और एक आपका कांस्टेंट टर्म होगा। ठीक है, इसके साथ कोई वेरिएबल नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे हम लिख सकते हैं क्या, two x plus five y plus seven equals to zero, ये हमारा लीनियर इक्वेशन है। Three x minus five y plus two equals to zero, minus भी आ सकता है, प्लस भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, माइनस भी है तो भी है, वो स्टैंडर्ड फॉर्म ही है, यही है। ठीक है, ये जो यहाँ सारे प्लस लिखे हुए हैं ना हमने, ठीक है, तो यहाँ माइनस वगैरह भी आ सकता है, कोई टेंशन नहीं है। क्लियर है? वो हम और डिटेल में डिस्कस करेंगे कि क्या है वो बाद में, पर फिलहाल इतना ध्यान रखो कि माइनस भी रहेगा प्लस भी रहेगा, चलेगा। बट एक चीज ध्यान रखना है कि इक्वल टू के इसी तरफ सारा कुछ होना चाहिए, राइट साइड में कोई दूसरा चीज नहीं होना चाहिए, राइट साइड में सिर्फ जीरो होना चाहिए। क्लियर है? तो this is your standard form of linear equation. Clear है? पक्का? तो ये जो ए है ये हमारा क्या है, कोएफिशिएंट है एक्स का, है ना। ये जो बी है हमारा कोएफिशिएंट ऑफ वाई है, और ये हमारा कांस्टेंट टर्म है। ठीक है, तो इस तरह से हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म होता है लीनियर इक्वेशन का। क्लियर है? आगे चलेंगे, क्वेश्चन है वहां पर उसको और डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो इसीलिए मैंने क्या किया, देखो जो टर्म था यहाँ उसको इस तरफ ले लिया, राइट साइड में बचा जीरो। अब देखोगे इन दोनों को कंपेयर करो तो इसमें तीसरा वाला कांस्टेंट वाला टर्म नहीं है, है ना, एक्स वाला है वाई वाला, लेकिन कांस्टेंट टर्म नहीं है। कोई बात नहीं, ऐसा हो सकता है। क्लियर है? कभी ऐसा भी होगा कि खाली एक्स रहेगा, वाई वाला नहीं रहेगा और एक कांस्टेंट टर्म रहेगा, या एक्स नहीं रहेगा वाई वाला रहेगा कांस्टेंट टर्म रहेगा, ऐसा हो सकता है। तीन में से कोई दो भी रहे ऐसा हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो भी वो लीनियर इक्वेशन है। क्लियर है? और लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल भी है कह सकते हैं उसको, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। Question number two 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 क्या है टू में? Express the following linear equations in the form of a x plus b y plus c equals to zero. बोला ना, स्टैंडर्ड फॉर्म में एक्सप्रेस करो and indicate the values of a b and c in each case, और इनमें से ए बी और सी की वैल्यूज भी फाइंड करो। तो जो हम पहला क्वेश्चन ले रहे हैं वो देख लेते हैं। चलो पहला क्वेश्चन है हमारा क्या, two x plus three y equals to two x plus three y equals to nine point three five bar. ठीक है, two x plus three y equals to nine point three five bar. अच्छा, अब क्या बोला था, सबको एक साइड लेना है, तो two x plus three y उसको इधर ले आएंगे तो nine point three five bar equals to zero. Okay, अब इसको अपन कंपेयर करेंगे, क्या ऐसा लिखेंगे अपन, कंपेयरिंग विथ A x plus b y plus c equals to zero. आपकी ए की वैल्यू क्या है यहाँ पर, ए की जगह पर क्या है यहाँ पर टू है, बी की जगह आपका क्या है यहाँ पर थ्री है, और सी की जगह पर आपका क्या है नाइन पॉइंट थ्री फाइव बार है, है ना। तो माइनस है तो माइनस भी लगा के लिखना है, क्लियर है। माइनस है तो माइनस लगा के लिखना है, नहीं है तो सिंपली प्लस में लिखना है। इसका मतलब क्या होता है पता है, इसका मतलब ऐसा है कि two x plus three y plus minus nine point three five bar equals to zero, ये मतलब हुआ। यहाँ जो माइनस लिखा है ना, अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं कि प्लस, यहाँ प्लस लगा देते हैं और ये माइनस इस नंबर के साथ लगा देते हैं। प्लस माइनस माइनस होता है ना, तो अपन माइनस को प्लस माइनस लिख सकते हैं, ये माइनस था ना, इसको अपन प्लस माइनस ऐसे लिख सकते हैं। तो हो गया ना a x plus b y plus c, तो ये आपका सी वाला क्या हो गया minus nine point three five हो गया, है ना। तो इसका मतलब, इसका मतलब यही होता है। तो इतना ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ये सब नहीं बनाना समझ में आता है तो डायरेक्टली लिखो ना, जो है प्लस वाला है तो प्लस में लिखो, और अगर माइनस लगा है तो माइनस लगा के लिख दो, क्लियर है। अगला क्वेश्चन देख लें इसमें अपन, इसी का सेकंड वाला, इसका सेकंड वाले क्वेश्चन में क्या है, अच्छा सेकंड वाला है x minus y by five minus ten, ये पहले से अरेंज किया हुआ है x plus b y plus c के फॉर्म में, है ना, सब इसी तरफ तो है। अच्छा इसको चाहो तो आप और एक स्टेप कर सकते हो कि इसका एलसीएम लेके five x minus y minus fifty equals to zero भी कर सकते हो, पर कोई जरूरत नहीं है करने का, ये भी लिखोगे तो चलेगा। तो कंपेयर करते हैं इसको डायरेक्टली अपन, ये ऑलरेडी है, सब इसी तरफ है ना, तो ऑलरेडी है तो इसको खाली कंपेयर करके ए बी सी की वैल्यू निकाल लेते हैं। Comparing with a x plus b y plus c equals to zero, तो उस हिसाब से ए आपका कितना हो गया यहाँ पर, एक्स के आगे कुछ नहीं मतलब वन है, बी कितना हो गया आपका, ये कितना है पता है, क्या लिखोगे यहाँ पर, ऊपर कुछ नहीं है वन, नीचे है फाइव, तो माइनस वन बाई फाइव, ठीक है, और सी कितना है आपका माइनस टेन, ठीक है। इसमें थर्ड वाला क्वेश्चन देखते हैं आप, थर्ड क्वेश्चन कितना है आपका, minus two x plus three y equals to six, उसको इधर ले आओ, minus six equals to zero हो गया स्टैंडर्ड फॉर्म में। कंपेयर करेंगे अब अपन इसको, ए कितना है आपका माइनस टू, बी है आपका थ्री और सी है आपका कितना माइनस सिक्स, ठीक है, समझ आ रहा है ना। क्वेश्चन नंबर फोर चले, फोर्थ क्वेश्चन है हमारा x equals to three y, इसको क्या करोगे, ले आओ इसको इधर, एक्स माइनस थ्री वाई, अब यहाँ दूसरा नंबर है ही नहीं तो plus zero equals to zero ऐसा लिख सकते हैं अपन। इसको आप इधर ले आए है ना, तो सी वाला टर्म ही नहीं है ना यहाँ पर, तो सी वाले को आप जीरो लिख दो, है ना। तो comparing with A x plus b y plus c equals to zero, A है आपका कितना वन, बी है आपका कितना माइनस थ्री और सी है आपका कितना जीरो। जब नहीं है सी वाला टर्म तो सी को जीरो ले लो, अगर एक्स वाला टर्म नहीं होगा तो एक्स के सामने जीरो लगा देंगे, वाई वाला नहीं रहेगा तो वाई के सामने जीरो लगा देंगे, है ना, टेंशन ले ना को। Fifth question, two x equals to minus five y, उसको इधर ले आओगे तो क्या हो जाएगा, प्लस फाइव वाई हो जाएगा। अब सी वाला फिर से नहीं है तो जीरो इक्वल्स टू जीरो, तो आपका ए टू बी फाइव और सी जीरो हो गया। ये छोड़ो यार, इसको कौन करवाता है। सिक्स्थ करते हैं। सिक्स्थ में क्या है, three x plus two equals to zero. अब देखो इसमें वाई वाला टर्म गायब है, है ना, तो आप लिखोगे three x plus zero y plus two equals to zero. Y वाला टर्म गायब तो मैंने बोला जीरो के सामने, वाई के सामने जीरो लगा दोगे, एक्स वाला टर्म गायब होता तो एक्स के बगल में जीरो लगा देते, ठीक है। तो comparing with a x plus b y plus c equals to zero, A आ गया आपका थ्री, बी आ गया आपका जीरो, सी आ गया आपका टू, ठीक है। फिर क्या है हमारा सेवेंथ वाला, सेवेंथ में है y minus two equals to zero, तो देखो इस बार एक्स वाला टर्म गायब है, है ना, तो अपन इसको लिखेंगे zero x plus y minus two equals to zero. Comparing with a x plus b y plus c equals to zero, कितना आ जाएगा आपका, ए हो गया जीरो, बी हो गया वन, सी हो गया माइनस टू, इजी है। फिर लास्ट वाला इसी में आठवां question, five equals to two x, तो क्या करोगे, अब वो टू एक्स इधर ले आओगे तो ऐसा हो जाएगा, है ना, चलेगा कोई बात नहीं, लिख सकते हो ऐसा। अपन इसको ऐसा लिख दें आगे माइनस टू एक्स, वाई वाला गायब है तो zero y plus five equals to zero, ठीक है, समझ में आ रहा है क्या कर रहा हूँ मैं। माइनस टू एक्स आपका वाई वाला गायब है ना, तो वाई वाला जीरो वाई लिख दिया अपन ने, और ये फाइव कॉन्स्टेंट टर्म है तो उसको पीछे लिखते हैं अपन। A x plus b y plus c के टर्म में तो लिखना है अपने को, एक्स वाला आगे लिखते हैं अपन, इसलिए इसको मैंने आगे ले लिया, और आगे लिया तो उसका माइनस के साथ लिया, ठीक है, ऐसे नहीं ले लेना है, माइनस है तो माइनस के साथ लेना है। तो कंपेयर करेंगे इसको, तो ए कितना आएगा आपका माइनस टू, बी आएगा जीरो और सी आएगा फाइव। इसको और भी कर सकते थे हम, कैसे पता है, ये फाइव को उधर ले जाओ तो टू एक्स माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम ऐसा भी लिख सकते थे two x minus five equals to zero है ना, इसको इधर इधर ऐसा करके लिख सकते हैं अपन। फिर इसको लिख सकते हैं two x plus zero y minus five equals to zero. तो उस हिसाब से आपका ए टू बी जीरो और सी माइनस फाइव, दोनों ये भी लिख सकते थे आप, ये वाला भी राइट है आपका और ये वाला भी राइट है। तो कंफ्यूज मत होना कि इसका माइनस टू है, इधर टू आ रहा है मेरा, ऐसा कुछ नहीं है, इस केस में चल जाएगा। क्लियर है आपको? खाली है ना रूल्स सही तरीके से फॉलो करने हैं। आप अगर फाइव को उधर ले जाते हो तो आपका फाइव माइनस हो जाता है ना। इस वाले केस में मैंने क्या किया था, टू एक्स को उधर लाया था तो टू एक्स माइनस में हो गया था। चलता है, कोई भी कर सकते हैं अपन। अपना मेन पर्पस क्या है कि सारे जो वेरिएबल और कांस्टेंट टर्म्स हैं वो एक साइड आ जाएं और जीरो अपना एक साइड आ जाए, ठीक है। तो देखो मैंने टू एक्स के साथ फाइव को उधर लिया तो मैं ये माइनस हो गया था, तो मैं चाहूँ तो इस पूरे को इधर पूरे को उधर लिख सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इन दोनों का मतलब सेम ही है। तो ऐसे लिख दिया मैंने, फिर उसको वापस वाई वाले को जीरो लगा के लिख दिया और आगे कर दिया, ठीक है। तो यहाँ हमारा एक्सरसाइज 8.1 सॉरी 4.1 कंप्लीट होता है, ठीक है। 4.2 लेके मिलते हैं अगले वीडियो में, तो तब तक थोड़े टाइम का इंतज़ार और बस बाय, जय हिंद।